भारतीय रेलवे में रोज़ाना करोड़ों यात्री यात्रा करते हैं, जिसके लिए हज़ारों ट्रेनें संचालित की जाती हैं। इसलिए भारतीय रेलवे को भारत की लाइफलाइन भी कहा जाता है। यात्रियों की सुविधा अनुसार रेलवे अलग अलग कैटेगरी में टिकट भी भेजती है, जिसमें एसी, स्लीपर और जनरल तीनों ही शामिल होते हैं। एसी और स्लीपर कोच की टिकट general coach की टिकट से महँगी होती है, इसलिए सभी यात्री रिजर्वेशन करवाकर एसी और स्लीपर में सफ़र नहीं कर पाते हैं। बहुत से यात्री general coach में भी सफ़र करते हैं, लेकिन general coach में सफ़र करने के दौरान कुछ नियमों के बारे में पता होना ज़रूरी होता है, नहीं तो फिर दिक्कत हो जाती है। general coach में अगर कोई 199 किलोमीटर से कम दूरी की यात्रा तय कर रहा है तो उसे तीन घंटे से पहले टिकट नहीं लेना चाहिए, क्योंकि रेलवे के नियमों के मुताबिक जनरल टिकट से सफ़र करने वालों के लिए 199 किलोमीटर की दूरी के सफ़र के लिए तीन घंटे से पहले का टिकट होगा तो वह अमान्य माना जाएगा और ऐसी स्थिति में आपको जुर्माना भी देना पड़ सकता है। हालाँकि अगर आप 199 किलोमीटर से ज़्यादा का सफ़र कर रहे हैं तो आप तीन दिन पहले भी जनरल का टिकट ले सकते हैं। 199 किलोमीटर से कम दूरी के सफ़र के लिए तीन घंटे पहले टिकट का नियम साल 2016 में लागू किया गया था। इसका मकसद है कि टिकटों की कालाबाजारी पर रोक लगा सकते हैं। Asal news bureau report.